हेलो नमस्कार and welcome to SAMTA EDUCATION. SAMTA EDUCATION के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं हूं आपका REASONING एजुकेटर सौरभ। आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्टडी आप लोग बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। और आज का जो लेक्चर हमारा है उसमें हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं BLOOD RELATION, उसी, उसी रनिंग टॉपिक का जो नेक्स्ट जो टाइप है वो हम डिस्कस करने वाले हैं। और नेक्स्ट टाइप जो आपका है वो है कौन सा, पॉइंटिंग बेस। पॉइंटिंग बेस क्वेश्चन की यदि बात करें तो वैसे तो BLOOD RELATION के टॉपिक में सबसे पहले पढ़ा जाता है, लेकिन क्या है कि इस टॉपिक के क्वेश्चन जो हैं पॉइंटिंग बेस्ड क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत ही रेयर को भी पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने इसको लास्ट में रखा है क्योंकि आपके क्लर्क या PO की बात करें तो ऐसे क्वेश्चन नहीं आते हैं। जनरली आपके जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपके पूछे जाते हैं कोडेड बेस या फिर पजल बेस, ठीक है। लेकिन फिर भी हम देख लेते हैं एक बार कि RRB क्लरिकल में आपके इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं यदि कोई चांस, चांसेस बने तो। शुरू करते हैं आज का लेक्चर, देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है वो है कि Swati is Rahul daughter and says to Amit, your mother Rashi is the younger sister of my father Rahul who is the third child of Vinay, how is Vinay related to Amit? And here is four options given, uncle, father, grandfather, father-in-law and cannot be determined. तो यहाँ पर आपको बताना है कि how is Vinay related to Amit, तो विनय अमित का क्या लगा है। तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम यहाँ पे बनाएंगे इसका फैमिली डायग्राम। फैमिली डायग्राम हम किस तरह से बनाएंगे देखिए एक बार। यहाँ पे मैंने लिख दिया स्वाति। स्वाति कौन है, तो स्वाति के बारे में स्वाति का इंट्रो सबसे पहले यहाँ पर दिया हुआ है कि स्वाति कौन है, राहुल डॉटर। कौन है, राहुल डॉटर। क्लियर है। चलिए इंक मैं यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ, ठीक है, ताकि आपको और बेहतर तरीके से समझ में आ जाए। यहाँ पर स्वाति कौन है, राहुल डॉटर। तो स्वाति की यदि बात करें हम, चलिए, तो यहाँ पर कौन है, स्वाति है। और स्वाति कौन है, राहुल डॉटर, राहुल की बेटी। तो यहाँ पे राहुल आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा बताइए, आ गया। अब राहुल इसका पिता है या माँ है ये हमें नहीं पता, एग्जैक्टली हम कह नहीं सकते हैं। तो स्वाति इज राहुल डॉटर, लेकिन ये कंफर्म है कि स्वाति है वो क्या है, डॉटर है, यानी फीमेल है, ठीक है। सेज टू अमित, अमित से कहती है। अच्छा, अमित से कहने वाली कौन है, स्वाति। तो ये अमित से कहती है, ये अमित को हमने यहाँ बना दिया, ठीक है। अमित से कहा, तो एरो हमने अमित की तरफ लगा दिया क्योंकि स्वाति ने किससे कहा था, अमित से कहा था। चीज़ें क्लियर है यहाँ तक, बातें समझ में आ रही है ना। स्वाति कौन थी, राहुल की बेटी थी, और राहुल की बेटी है वो अमित से कहती है। तो अमित के यहाँ पे हमने एक एरो मार्क लगा दिया ताकि हमें पता रहे कि स्वाति ने किससे कहा था, ठीक है। अमित का जेंडर अभी आपको डिफाइन नहीं है, तो अमित से क्या कहा राशि ने कि योर मदर राशि। तो ये बात स्वाति किससे कह रही है, अमित से कह रही है कि अमित योर मदर राशि की, अमित आपकी जो माँ है राशि, तो अमित की माँ कौन हो गई, राशि हो गई। सर्कल में डाल दिया क्योंकि माँ है फीमेल, ठीक है। Your mother Rashi is the younger sister of my father Rahul. अब देखो बहुत ही ध्यान से इसे पढ़िए, सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी।
स्वाति अमित से कहती है कि अमित आपकी जो माँ है Rashi is the younger sister, ये छोटी बहन है, छोटी बहन है किसकी? ऑफ my father Rahul, मेरे पिता राहुल की छोटी बहन है। ये बात कौन कह रही है? स्वाति कह रही है। देखो समझो बात को वापस से, स्वाति कह रही है अमित से, अमित आपकी जो माँ है राशि वो छोटी बहन है किसकी? मेरे पिता राहुल की। तो स्वाति के पिता राहुल ये हो गए, ठीक है। अब तक जेंडर पता नहीं था, अब पता चल गया। मेरे पिता राहुल की छोटी बहन, अब बहन छोटी हो या बड़ी हो सेम जनरेशन में आएगी यहाँ पर, तो यहाँ पर कौन आ गई? राशि आ गई। क्लियर है ना? स्वाति कहती है अमित से कि अमित आपकी जो, अब देखो यहाँ से हो गया, स्वाति कहती है अमित से कि अमित, अच्छा देखो राशि जब यहाँ पे आएगी तो राशि के साथ नीचे कौन आएगा? अमित भी आएगा। तो यहाँ पे आपने क्या बना दिया? अमित बना दिया, ठीक है, क्लियर है। तो स्वाति कहती है अमित से कि अमित आपकी जो माँ है राशि ये छोटी बहन है किसकी? मेरे पिता राहुल की। तो स्वाति के पिता राहुल, राहुल के पिता की छोटी बहन राशि और राशि का बेटा या बेटी अमित, ठीक है। फिर बाद में हु यहाँ पे आया, तो बच्चों हु किसके लिए आया? इमीडिएट पहले वाले पर्सन के लिए। इमीडिएट पहले कौन है? राहुल है। Rahul is the third child of Vinay. Rahul कौन है? थर्ड चाइल्ड ऑफ विनय, यानी राहुल है वो तीसरी संतान है विनय की। तो यानी कि राहुल के यहाँ पे ऊपर कौन आ जाएगा? विनय आ जाएगा। अब विनय इनका पिता है या माँ है वो हमें नहीं पता, लेकिन इतना हमें कंफर्म है कि यहाँ पे कौन आ गया? विनय आ गया। यहाँ तक चीज़ें क्लियर है आप सभी को? कोई दिक्कत है बताइए? नहीं होगी यार ना, समझ में आ गया ना? चलिए बहुत बढ़िया। ओके, स्वाति ने अमित से कहा कि अमित आपकी माँ राशि मेरे पिता राहुल की छोटी बहन है और मेरे पिता राहुल कौन है? विनय की तीसरी संतान है। तो how is Vinay related to Amit पूछा गया है। How is Vinay related to Amit, कि विनय जो है ना, ये विनय अमित का क्या लगेगा? तो देखो देखा जाए तो ये है इसकी माँ और ये है माँ के पिता या माँ, क्योंकि माँ का भाई कौन है? राहुल है। तो यानी कि विनय जो है या तो राशि का पिता है या राशि की माँ, नाम से आपको नहीं जाना है, इस बात का ख्याल आप लोग रखिएगा, ठीक है। तो देखो या तो अमित की यदि बात करें तो विनय जो है अमित की या तो होंगे ग्रैंडफादर या होंगे ग्रैंड मदर। तो आपसे पूछा गया how is Vinay related to Amit, Vinay क्या लगेगा? तीसरी जनरेशन में जा रहा है ना, और जब तीसरी जनरेशन में जाता है तो रिलेशन जो आपका बनता है ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर बनता है। यहाँ पे जो कि ऑप्शन, अ, जो है जेंडर डिसाइड नहीं है विनय का, तो यहाँ पे जो आपका आंसर निकल कर जाएगा क्या निकल कर आ जाएगा? C and D can not determine, आप डिटरमाइन नहीं कर सकते।
कि विनय ग्रैंडफादर है और ग्रैंड मदर है, ठीक है। हालाँकि यहाँ पे ग्रैंडफादर दिया हुआ है, लेकिन ग्रैंड मदर भी तो हो सकता है, तो ऐसा यहाँ पे कुछ नहीं है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, सी एन डी आ जाएगा, can not determine, option number five आ जाएगा। कुछ बच्चे कहेंगे सर मान लीजिए यहाँ पे ग्रैंड मदर भी होता तो क्या होता, तो बच्चों जब यदि यहाँ पर ग्रैंड मदर आता, मान लीजिए मैं इसको कट करके यहाँ पर लिख देता हूँ, ग्रैंड मदर लिख देता हूँ, तो यहाँ पे पांचवा ऑप्शन जो आपका आता वो आता ग्रैंडफादर या ग्रैंड मदर, इस तरह से एक ऑप्शन आपका बन के आता। चूंकि ऐसा कुछ नहीं है तो यहाँ पर जो आपका आंसर निकल के वो आएगा option number five, can not be determined. Clear है सभी को? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन तरफ। यहाँ तक समझ में आ गया। देखिए पॉइंटिंग बेस्ड क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा टफ नहीं होते, बहुत आसान होते हैं, ठीक है। एसएससी रेलवेज में ये बहुत पूछे जाते हैं, लेकिन बैंकिंग सेक्टर में ये क्वेश्चन जो है बहुत कम पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन तरफ। अगला क्वेश्चन आपका है कि introducing a boy, Rohan said his mother is the only daughter of my mother in law, how is Rohan related to the boy? यार बहुत सीधा सा क्वेश्चन है। ऑप्शन है अंकल, आंट, फादर, हस्बैंड और can not determine. C N D का मतलब यहाँ पे can not determine है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ई। देखो कुछ आपको नहीं करना, बस जैसा क्वेश्चन कहता जा रहा है आपको उसी तरीके से जाना है। तो यहाँ पर एक लड़के की ओर इशारा करते हुए कहा, एक लड़के की ओर इशारा करते हुए कहा, इंट्रोड्यूसिंग ए बॉय, एक लड़के की ओर इशारा करते हुए कहा, किसने कहा? रोहन ने कहा। तो देखो मैंने वैसे ही बनाया है, लड़के की ओर इशारा किया यानी कि एरो मैंने लगा दिया और कहा किसने? रोहन ने कहा है, ठीक है। रोहन ने कहा क्या है? रोहन ने कहा है कि his mother, यानी किसकी माँ? इस लड़के की माँ। कि ये जो लड़का है, इस लड़के की जो माँ है, ये जो लड़का है जिसकी ओर रोहन इशारा कर रहा है, तो इस लड़के की जो माँ है, his mother यानी किसकी माँ? इस लड़के की माँ, ये इकलौती बेटी है, यानी ये इसकी जो माँ है ना वो इकलौती बेटी है, किसकी? Of my mother in law, मेरी मदर इन लॉ की। अच्छा माई किसके लिए आया यहाँ पे? यहाँ पे माई जो आया वो आया रोहन के लिए, क्योंकि बात जो कर रहा है ना, जो वक्ता है, जो बोलने वाला है, वो कौन है? रोहन है। तो रोहन ने कहा his mother is the only daughter of my mother in law. तो यहाँ पर आप सब कुछ छोड़ पे कहाँ आ जाइए, यहाँ पे आ जाइए माय मदर इन लॉ पे। ये बात किसने कही है? रोहन ने कही है कि मेरी मदर इन लॉ, यानी कि रोहन की पहले क्या हुई होगी, शादी हुई होगी किसी एक पर्सन के साथ, समझ रहे हैं? मदर इन लॉ मतलब होता है सास से ससुर, सॉरी सास होता है, तो वो कब बनती है? शादी के बाद, यानी कि अपने स्पाउस की जो माँ होती है वो कौन होती है? मदर इन लॉ होती है, इस तरह से। तो माय मदर इन लॉ, तो रोहन, रोहन की स्पाउस और यहाँ पे उसकी माँ यानी मदर इन लॉ हो गया, ठीक है। His mother is the only daughter of my mother in law. तो मेरी जो माँ है, सॉरी इस लड़के की जो माँ है, इस लड़के की माँ कौन है? मेरी मदर इन लॉ की इकलौती बेटी। मेरी मदर इन लॉ की इकलौती बेटी का मतलब हुआ कि मेरी रोहन की मदर इन लॉ ये हो गई, मेरी मदर इन लॉ की इकलौती बेटी यहाँ पे आ गई।
ठीक है, यहाँ पे कौन आ गया? रोहन, तो रोहन क्या हो जाएगा? मेल हो जाएगा। चीज़ समझ में आ रही है आपको? ठीक है, यही आ जाएगा यहाँ पर। बताइए कोई दिक्कत है? नहीं ना, क्योंकि कहा भी तो यही गया था यहाँ पर। क्या कहा गया था बताइए? कहा गया था कि his mother, इस लड़के की जो माँ है वो ओनली डॉटर है किसकी? ऑफ my mother in law. तो रोहन, रोहन की मदर इन लॉ, इसकी इकलौती बेटी ये हो गई, ठीक है, है ना। तो यहाँ पर जब ये, यहाँ पे ये, अ, फीमेल थी, यहाँ पे वुमेन थी, तो उसकी एक संतान थी लड़का, तो यहाँ पे क्या बना दोगे? लड़का बना दोगे। ये कौन सा लड़का है जिसकी ओर इशारा किया था किसने? रोहन ने। तो रोहन ने एक लड़की की ओर इशारा करते हुए कहा कि इसकी जो माँ है, इसकी जो माँ है वो कौन है? मेरी मदर इन लॉ की इकलौती बेटी। समझ में आ गई आपको बात? एक लड़की की ओर इशारा करते हुए रोहन ने कहा कि इसकी जो माँ है वो कौन है? मेरी मदर इन लॉ की इकलौती बेटी है। तो आपसे पूछा गया how is Rohan related to that boy, how is Rohan related to that boy. तो रोहन उसका क्या लगा? तो रोहन उसका लगा बच्चों फादर। क्या लग गया? फादर लग गया, ठीक है। रोहन उसका क्या लग गया? फादर लग गया। समझ में आ गया? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर Pointing to a man in the photograph, Kavya said his brother's father is the only son of my grandfather. Pointing to a man in a photograph, Kavya said his brother's father is the only son. अब यहाँ पे ओनली सन भी आया है और एनी एंड चाइल्ड भी आया। देखो बच्चों, ओनली सन का मतलब ये होता है कि इकलौता बेटा। अब बेटा इकलौता है लेकिन बेटियां कितनी हैं ये यहाँ पे कंफर्म नहीं है, लेकिन जब कभी ओनली चाइल्ड आ जाता है इसका मतलब ये हो जाता है कि बेटा हो या बेटी हो, दोनों चाहे जो भी हो लेकिन है एक ही संतान है। समझ में आ गई आपको बात? ओनली चाइल्ड, ओनली डॉटर या ब्रदर में आपको समझ में आ गया, डॉटर या, अ, सन में, ठीक है। चलिए बनाते हैं इस क्वेश्चन को यहाँ पर। Pointing to a man photograph Kavya said. तो काव्या ने कहा एक मैन की ओर इशारा करते हुए जो एक फोटोग्राफ में था इसकी ओर इशारा किया, तुमने पॉइंट बना दिया। क्या कहा? His brothers father, कि इसके भाई के पिता। क्या कहा काव्या ने? His brothers, तो ये पर्सन हो गया, और his brothers father, इसके ब्रदर के फादर कौन है? His brother's father is the only son, इसके ब्रदर के फादर ओनली सन है या ओनली चाइल्ड है, इकलौती संतान है। अब ये जो पर्सन है ना, ये पर्सन इसके भाई के जो पिता हैं वो इकलौती संतान है किसकी? ऑफ my grandfather, मेरे ग्रैंडफादर के।
देखो काव्या यहाँ पे एक जनरेशन यहाँ पे आ जाएगी काव्या के ऊपर वाली, यहाँ पे कौन आ जाएंगे, काव्या के ग्रैंडफादर आ जाएंगे। ठीक है, समझ में आ गई आपको बात? ठीक है, तो काव्या के ग्रैंडफादर के इकलौती संतान है, तो काव्या, काव्या के ग्रैंडफादर, काव्या के ग्रैंडफादर की इकलौती संतान, ये हो गई। बच्चों वापस समझो कि ऑफ my grandfather, मेरे ग्रैंडफादर, तो बच्चों काव्या के ग्रैंडफादर ये हो गए हैं, और his brother's father is the only child of my grandfather, तो मेरे ग्रैंडफादर ये हो गए हैं। और फिर इसके बाद से लाइन कहाँ कहाँ जा रही है बताइए एक बार, क्लियर करिए। बच्चों कहा गया his brother's father is the only son. His brothers, ये ब्रदर हो गया, फादर ये फादर हो गया, और ये इकलौता बेटा है किसका, मेरे ग्रैंडफादर का। ये जो पर्सन है, ये जो पर्सन है ये यहाँ पे आ गया। ठीक है, क्लियर है। मेरे ग्रैंडफादर का इकलौता बेटा है कौन, इनका पिता, तो इन इसके दो बेटे थे, ठीक है, दो बेटे थे, तो यहाँ पे कौन बन जाएंगे, दो बेटे बन जाएंगे। पूछा गया है कि how is Kavya related to the man in the photograph. अब काव्या जो है वो किस तरह से रिलेट करती है उस पर्सन से फोटोग्राफ में। फोटोग्राफ में जो पर्सन था वो कौन था, ये देखो फोटोग्राफ में जो पर्सन था वो ये दो भाई थे, उन दो भाइयों में से एक भाई था, तो ये मान लो ये भाई हो गया, भाई हमने ये सर्कल उठा के तो यहीं पे प्लेस किया है, ठीक है, वही उठा के हमने यहाँ प्लेस किया है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, how is Kavya related to the man in the photograph, तो काव्या किस तरह से रिलेट करती है। तो बच्चों यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो अब थोड़ा कॉम्प्लिकेट हो गया, तो मदर तो हो नहीं सकता, नहीं होगा, क्यों, क्योंकि सेम जनरेशन में आंट नहीं होगा, नीस नहीं होगा, डॉटर नहीं होगा, तो क्या बचा आपका ऑप्शन, सिस्टर। तो काव्या क्या लगेगी इसकी, सिस्टर लग जाएगी। नहीं समझ में आया, एक बार फिर समझो। देखो pointing to a man in photograph, एक पर्सन की ओर इशारा किया, कहा किसने, काव्या ने कहा, क्या कहा कि इसका जो भाई है उसके जो पिता हैं ये, ये इकलौते बेटे हैं किसके, मेरे दादा के। तो दादा ये हो गए हैं, दादा के इकलौते बेटे ये हो गए हैं, कौन, एरो वाले, दादा के इकलौते बेटे ये हो गए हैं, ठीक है। इशारा इसकी ओर किया था, ठीक है, याद रखना। मैं इसलिए मैं यहाँ पे इस एरो को हटा देता हूँ यार, वरना खाम का कंफ्यूज हो जाओगे आप, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि इकलौती संतान, ठीक है, या ओनली सन।
ठीक है, ओनली सन हो गया, ठीक है, या ओनली चाइल्ड हो गया। तो ये जो है ना, ये, ये पर्सन जो है वो ओनली चाइल्ड है, ठीक है। इस ओनली चाइल्ड के नीचे आ जाएँगे दो लोग और, तो यहाँ पर ये, यहाँ पे है बच्चों, ठीक है, तो यहाँ पे दो लोग और आएँगे। तो आप कहोगे सर काव्या भी तो हो सकती है एक, बिल्कुल हो सकती है सर, लेकिन दिक्कत यहाँ पे क्या है, आप कहोगे सर आपने काव्या को क्यों नहीं बनाया, क्योंकि बच्चों यहाँ पर ब्रदर के जैसा कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया मैंने, इस डायग्राम को एज it is ये बना दिया यहाँ पे, ठीक है। पूछा ये जा रहा है कि how is Kavya related to the man in the photograph, Kavya किस तरह से रिलेट करती है यहाँ पे। तो काव्या का जेंडर जब नहीं पता बच्चों, तो काव्या भाई भी हो सकता है इन पर्सन का और बहन भी हो सकता है, लेकिन है क्या हमारे पास ओनली सिस्टर का ऑप्शन है, तो यहाँ पर हम सिस्टर करेंगे, ठीक है। ब्रदर होता तो फिर हम जाके वहाँ पे हमें कहीं डाउट क्रिएट होता, फिलहाल यहाँ पे कोई डाउट नहीं बनेगा। सो आंसर आपका क्या हो जाएगा, सिस्टर। क्लियर है सभी को? चलिए बढ़ते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर जो आपका है, facing a man in the eye Neha said. एक पर्सन है उसकी ओर देखते हुए किसने कहा था, नेहा ने कहा था। क्या कहा था बताइए? नेहा ने कहा कि your son is my son's uncle, कि इसकी ओर इशारा किया था, देखो इसकी ओर देखते हुए कहा था किसने, नेहा ने कहा कि भैया आपके जो बेटे हैं, your son, किससे कही जा रही है ये बात, ये बात जो कही जा रही है उससे कही जा रही है। क्या कही जा रही है बताइए? कि भैया your son, जिसकी ओर देखते हुए कहा था उसे क्या कहा था, आपके जो बेटे हैं, your son is my son's uncle. ये जो है ना ये पर्सन, ये पर्सन कौन है, मेरे बेटे के अंकल हैं। ये इस पर्सन की बात कर रहे हैं हम। कहा किसने, नेहा ने कहा कि भैया आपके जो बेटे हैं, तो आपके बेटे ये हो गए हैं, आपके बेटे कौन हैं, माय सन्स अंकल, मेरे बेटे के अंकल हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, नेहा का बेटा ये आ गया, नेहा के बेटे के अंकल हैं ये पर्सन, ये वाले पर्सन। तो क्या हम अगर नेहा के अंकल तो नेहा और इनकी जनरेशन सेम रही होगी, देखो ऐसे बनेगा। अब वापस देखो एक बार, pointing to a person Neha said, Neha ने कहा इस पर्सन की इशारा करते हुए कि your son, आपका जो बेटा है, यानी कि ये जो, ये जो लिख देता हूँ मैं यहाँ पे बेटा, कि your son, आपका जो बेटा है वो कौन है? मेरे बेटे का अंकल। तो मेरा बेटा नेहा का बेटा, इसका अंकल, अंकल का मतलब होता है चाचा या मामा, ठीक है। तो पूछा आपसे जा रहा है how is the man related to Neha, तो वो जो पर्सन है ये पर्सन नेहा क्या लगेगा, ठीक है। अब अगर अंकल है, देखो अंकल है तो नेहा चाहे मेल हो या फीमेल हो, एक बात समझिएगा यार बहुत ध्यान से, नेहा चाहे मेल हो, मान लो नेहा को मेल आपने मान लिया तो भी ये भाई है इसका, नेहा को आपने फीमेल मान लिया, नेहा को आपने फीमेल मान लिया तो भी ये भाई है इसका, समझ रहे हैं आप बात, ठीक है। इशारा किसकी ओर किया था? इस पर्सन की ओर किया था। तो पूछा जा रहा है कि how is the man related to Neha, तो ये जो पर्सन है वो नेहा का क्या लगेगा, ये जो पर्सन है वो नेहा का क्या लगेगा, बताइए एक बार, आपके अकॉर्डिंग क्या लगेगा, बताइए बच्चों। ये जो पर्सन लगेगा वो लग जाएगा आपका फादर, क्योंकि देखो ये दोनों तो सिबलिंग हो ही गए हैं, ये दोनों सिबलिंग हो गए हैं, भाई बहन या भाई भाई हो गए, उनका जो पिता है वो क्या लगेगा, ऑब्वियसली फादर ही लगेगा। तो आंसर यहाँ से जो निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, फादर आपका निकल के आ जाएगा, ठीक है, पिता निकल के आ जाएगा, ठीक है। कोई डाउट आपको नहीं होगा शायद यहाँ पे अब, ठीक है। क्या निकल के आ जाएगा आपका आंसर, फादर निकल के आ जाएगा। क्लियर है भैया, कोई डाउट तो नहीं रह गया अब, ठीक है, फादर आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं, देखो पॉइंटिंग वाले हैं हम, क्वेश्चंस करने वाले हैं आज। चलिए, Kavya presents Nikhil, uh, Nikash as the son of the brother of her mother. How is Nikash related to Kavya? यहाँ पे है काव्या और ये निकाश का परिचय करवाती है किस तरह से। Kavya present Nikash as the son of the brother of her mother. देखो तीन पार्ट में डिवाइड कर दो। निकाश का परिचय करवाती है कैसा, बेटा किसका, ऑफ द ब्रदर किसका, ऑफ हर मदर। हर किसके लिए आया यहाँ पे, काव्या के लिए। काव्या निकाश का परिचय करवाती है एज the सन, एक बेटे के रूप में। अब बेटा किसका, ऑफ the भाई, भाई का बेटा, और किसके भाई का बेटा, ऑफ हर मदर, उसकी माँ के। तो बच्चों वापस समझो, काव्या प्रेजेंट निकाश, काव्या निकाश का परिचय करवाती है एज the सन, एक बेटा, और वो बेटा किसका, भाई का, और भाई किसका, उसकी माँ का, काव्या की माँ का। तो यहाँ पे काव्या, काव्या की माँ, काव्या की माँ का भाई और भाई का बेटा कौन, निकाश, यही तो होगा यहाँ पे। काव्या प्रेजेंट निकाश, काव्या निकाश का परिचय करवाती है एज the brother, एक भाई के रूप में। किसका भाई, of her mother, sorry, as the son of the brother of her mother. Brother है ये किसका, Just a minute, Kavya Patel Nikash the son of the brother of her mother, तो उसकी माँ जो है, ठीक है, किसकी? काव्या की, उस काव्या की माँ का भाई और उसका बेटा, as son of the brother of her mother, यानी ये जो है बेटा है, किसका बेटा? ये लो बेटा है किसका? निकाश की माँ का, तो यहाँ पे कौन आ जाएगा? निकाश आ जाएगा, सॉरी काव्या। तो काव्या, काव्या की माँ, माँ का भाई और भाई का बेटा। तो अगर रिवर्स मोड पे हम जाए तो यहाँ पे देखो काव्या की माँ, काव्या की माँ का भाई और भाई का बेटा यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो पूछा जा रहा है यहाँ पे how is Nikash related to Kavya, तो बच्चों यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? निकाश और काव्या जो है सेम जनरेशन में है, ठीक है। नेफ्यू नहीं हो सकता, सन नहीं हो सकता। देखो ऐसे भी आप ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हो कि सर देखो दोनों सेम जनरेशन में आए, अंकल नहीं हो सकता, कजन डेफिनेटली आंसर बन ही रहा है यहाँ पे आपका, क्योंकि दोनों सेम जनरेशन में है और दोनों के जो पेरेंट्स हैं कहीं ना कहीं वो भाई बहन हैं, ठीक है। तो क्या हो गए, चचेरे ममेरे या ममेरे जो भाई बहन होते हैं वो हो गए, यानी कजन आपके निकल के आ गए। आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? कजन आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ रही है चीज़ें? चलिए क्वेश्चन नंबर चेक करिए एक बार खुद से। If man pointing toward a boy, एक लड़के की ओर पॉइंटिंग करते हुए किसने कहा? एक विमेन ने कहा। क्या कहा? He is my mother's mother's only son. ये बात कौन कह रहा है यार? ये बात कह रही है ये विमेन। ही किसके लिए आया यहाँ पे? इस लड़के के लिए आया है कि ये जो लड़का है वो मेरी माँ की माँ का इकलौता बेटा है। यार बहुत ही सीधा सा क्वेश्चन है ये, तो है ही नहीं इस क्वेश्चन में कुछ। He is my mother's mother's only son, तो ये जो है ना वो मेरी माँ, तो विमेन की माँ, माय मदर्स मदर्स, तो मेरी माँ की माँ, मेरी माँ की माँ हो गई यहाँ पे, ठीक है। माय मदर्स मदर्स, ठीक है। तो he is my mother's mother's, ये बात कौन कह रही है? वो वुमेन कह रही है कि ये जो पर्सन है, he is my mother's mother's only son, ये जो पर्सन है वो मेरी माताजी जो है वो और उनकी माताजी जो है वो उनका ओनली सन है, इकलौता बेटा है। इस तरह से वुमेन ने क्या कहा? ये जो पर्सन है वो कौन है? My mother's mother's only son. यहाँ पे माँ दो बार आया ना, तो यहाँ पे मैंने क्या कहा कि हमारी माँ और इनकी भी माँ, उनका इकलौता बेटा है ये। तो पूछा ये जा रहा है how is women related to the boy. ये जो वुमेन है, देखो ये लड़का वही है जो जिसकी ओर इशारा किया जा रहा था, ठीक है। तो how is the women related to that boy, तो ये वुमेन क्या लगी है, ये वुमेन यहाँ पे क्या लगी है बताइए।
बताओ क्या लग जाएगी? देखो बहन की बेटी, भाई ये बीच वाली जनरेशन में आओ, यहाँ पे दोनों भाई बहन हैं, और ये विमेन जो सर्कल में लिखा हुआ है किसकी बेटी है? इस फीमेल, इसकी बेटी है ना, ठीक है। तो बहन की जो बेटी होती है यानी सिस्टर्स डॉटर क्या होती है? नीस होती है, भतीजी होती है, ठीक है। तो मदर नहीं हो सकता था, कजन नहीं हो सकता, आंट नहीं हो सकता, नन ऑफ these नहीं, तो आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? क-, नीस आपका आंसर निकल के आ जाएगा, भतीजी आपका आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। क्लियर सभी को बात समझ में आ गई है ना? चलिए तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग यहाँ पर और देखते हैं कि क्या अगला क्वेश्चन है। देखो पॉइंटिंग वाले आसान क्वेश्चन है, इतने टफ नहीं है। एनटीपीसी में या रेलवे की बात करें या बच्चों एसएससी की बात करें, बहुत क्वेश्चन आते हैं यार यहाँ से, तो बहुत अच्छे से पढ़िएगा यदि आप इन एग्जाम को दे रहे हैं तो। आकाश कहता है यहाँ पर, आकाश कहता है कि this girl is the sister of the grandson of my mother. This girl, भाई कौन सी गर्ल? ये गर्ल क्या कहता है? This girl is the sister, ये बहन है किसकी? ऑफ देखो पार्ट में डिवाइड कर दो यार, sister of the grandson of my mother, तीन पार्ट डिवाइड कर दिया, बस यहीं पे खेल खत्म हो गया यार, सब कुछ, सब कुछ खेल खत्म हो गया, परेशान होना ही नहीं है। परेशान नहीं होना तो करना क्या है भैया, देखो क्वेश्चन करना है, परेशान नहीं होना। आकाश ने कहा, किसकी ओर इशारा करते हो या किसके बारे में बात करते हो? एक लड़की के बारे में बात करते हो कि वो बहन है, she is sister, this girl is sister किसकी? Of the grandson of my mother. ये बात कौन कह रहा है? ये बात कर रहा आकाश की मेरी जो माँ है, ठीक है भैया ये लो आकाश की माँ, ग्रैंडसन ऑफ my mother, मेरी माँ का जो ग्रैंडसन है, तो आकाश ये रहा, आकाश की माँ का ग्रैंडसन यानी ये हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे बात यार एक ये भी तो आ जाती है कि सर ज़रूरी थोड़ी है, क्या ज़रूरी नहीं है? हो सकता है सर ऐसा हो जाए कि यहाँ पर ये कहा गया है कि आकाश की जो, अ, माँ है उनका ग्रैंडसन। अब आकाश की माँ तो सर हमें समझ में आ गया कि आकाश की माँ ये हो गई हैं, लेकिन हो सकता है इनके एक और संतान रहे, उसका बेटा यहाँ पे वक्ता वो वाला हो, ठीक है, ऐसा भी तो हो सकता है। आकाश ने कहा कि मेरी जो माँ है उनका ग्रैंडसन हो सकता है यहाँ पे एक और पर्सन रहा हो, हो सकता है आकाश है वो दो भाई रहे हों, भाई बहन रहे हों। आप मान लीजिए मेरे भाई का जो बेटा है वो भी तो मेरी माँ का ग्रैंडसन है, और मेरा बेटा है वो भी मेरी माँ का क्या है, ग्रैंडसन है। समझ में आ गया? तो यहाँ से भी देखिए आकाश का बेटा और ये आकाश की मौसी क्या हो जाएगी, ग्रैंड मदर हो जाएगी यहाँ पे। और यहाँ पर आकाश के भाई या बहन का बेटे की भी आकाश की माँ क्या हो जाएगी, ग्रैंड मदर हो जाएगी। समझ में आ गया? क्लियर, चीज़ें क्लियर है? देखो मैं आपको दोनों पॉसिबिलिटी समझा रहा हूँ यार, दोनों पॉसिबिलिटी जो यहाँ पे आपकी बन सकती है, दोनों पॉसिबिलिटी हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो the girl is the sister of the grandson of my mother. समझिए बात को, यहाँ पर Akash said this girl is the sister of the grandson of my mother, grandson of my mother. How is this girl related to Akash? ये लड़की आकाश से कैसे रिलेट करती है? तो पहले तो पूरा तो बना लें एक बार। तो ये लड़की जो है सिस्टर है किसकी, ऑफ द ग्रैंडसन, इस ग्रैंडसन की सिस्टर है। कौन सी लड़की जिसकी ओर इशारा किया जा रहा था? समझ में आ गया आपको बात? आकाश ने कहा कि जो ये जो लड़की है ये कौन है, मेरी माँ की ग्रैंडसन की बेटी। तो मैं हो सकता है मेरी माँ के दो बेटे रहे हों, लेकिन फ़िलहाल हमारे पास इन्फॉर्मेशन किसके बारे में, एक के बारे में है यहाँ पे आकाश के बारे में, इसके बारे में, आकाश के बारे में। तो ये वाला डायग्राम ना मान के हम ये वाला मान, मान के चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे बताइए, आकाश की माँ का ग्रैंडसन और उसकी क्या हो गई, सिस्टर हो गई। तो पूछा जा रहा है कि how is the girl related to Akash, how is this girl related to Akash, ये लड़की आकाश से किस तरह रिलेट करती है। तो बच्चों ये लड़की क्या हो गई, आकाश की बेटी हो गई। क्या हो जाएगी, आकाश की बेटी यहाँ से निकल के आ जाएगी, ठीक है। क्लियर है सभी को? तो ये रहा आपका question number seven. Question number seven में कहा गया है कि आकाश सेड कि this girl is the sister of the grandson of my mother. तो how is this girl related to Akash, ये लड़की आकाश से कैसे रिलेट करती है। देखो करना आपको क्या है बच्चों, सबसे पहले आप बना दीजिए आकाश, ठीक है। यहाँ पे आपने बना दी है ये लड़की जिसकी ओर आकाश, जिसके बारे में आकाश बात कर रहा है कि this girl is the sister of the grandson of my mother. This girl, ये लड़की है, इस लड़की का इंटरव्यू दिया रहा है, ये लड़की कौन है, ये बहन है किसकी, ग्रैंडसन की। अभी ग्रैंडसन किसका है, ऑफ my mother, मेरी माँ का। ये बात कौन कह रहा है, आकाश कह रहा है। तो आकाश की माँ ये हो गई, इसका ग्रैंडसन यानी आकाश की संतान, आकाश की माँ का ग्रैंडसन कौन होगा बच्चों? बताओ, आकाश की संतान हो जाएगी ना, ठीक है। उसकी बहन है, तो इस ग्रैंडसन की बहन हो गई ये जिसकी ओर इशारा किया जा रहा था। वापस देखो, आकाश ने इस लड़की की ओर इशारा करते हुए कहा कि ये जो लड़की है वो कौन है? ये मेरी माँ की ग्रैंडसन की बहन है। समझ में आ गया कि ये जो लड़की है वो कौन है? मेरी माँ की जो ग्रैंडसन है उनकी बहन है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपसे पूछा ये जा रहा है कि how this girl related to Akash, ये लड़की आकाश से कैसे रिलेट करती है? तो ये जो लड़की है ना वो भैया आकाश से क्या कहते हुए रिलेट कर रही है? ये लड़की Akash, how is this girl related to Akash? तो ये लड़की क्या लगी? तो देखो ये आकाश है, आकाश का ये बेटा है और उसकी बहन है। तो कहने का मतलब दोनों संतानें किसकी होगी? आकाश की हो गई। तो ये जो लड़की है आकाश की क्या लग जाएगी? डॉटर लग जाएगी। क्या लग जाएगी? क्या लग जाएगी? डॉटर लग जाएगी। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा? डॉटर, ठीक है, option number C, that is clear. Okay चलिए, तो ये था बच्चों आपका पॉइंटिंग बेस्ड क्वेश्चन। तो इसी के साथ आपका जो BLOOD RELATION का जो टॉपिक है वो आपका कंप्लीट होता है। तो फिलहाल के लिए इतना ही, ठीक है। और भी कुछ पजल टाइप के जो क्वेश्चंस रहेंगे BLOOD RELATION के, आप एक्चुअली पजल में ना सेटिंग भी, अ, यहाँ पे अरेंज आ जाता है और साथ ही साथ अरेंज यहाँ पे आ जाता है आपका पजल भी आ जाती है BLOOD RELATION। तो ये जो आपके हैं सेटिंग और पजल, ये हम लोग जब, अ, पढ़ेंगे BLOOD RELATION, अ, के बाद जब सेटिंग पजल हम पढ़ेंगे तो वहाँ पर इन चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल हमने कोडेड पढ़ा यहाँ पे, और जो फैमिली ट्री, अ, जो वाला जो पोर्शन था वो हमने पढ़ा, कोडेड हमने पढ़ा। तो फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी जो, अ, अगले लेक्चर से आपका अगला टॉपिक स्टार्ट होगा, तो फिर से मिलते हैं अगले लेक्चर में। तब तक के लिए बाय बाय, शुक्रिया and have a nice day.